तो लाइट का ये पार्ट 3 लेक्चर इससे पहले दो लेक्चर में हम लोगों ने रिफ्रेक्शन ओफ लाइट रिक्टांगुलर ग्लास पे देखा था कैसे देखा था रिफ्रेक्शन ओफ लाइट किस पर देखा था rectangular glass यहने एक rectangular glass होता था light incident होती थे और बात में reflection उस पर हम लोग ने कुछ numerical भी किया थे mainly दो formula यूज किया थे speed of light speed of light वाले की यूज किया था refractive index is equal to speed of light in air upon speed of light in medium और एक sin i by sin r वाला यूज किया था लेकिन वो दोनो formula किसके लिए थे rectangular glass के point of view से थे ठीक है ना चलो अब हम देखेंगे reflection of light through a glass prism यहनि एक prism में हम लोग यह देखेंगे कि prism में अगर light incident करती है तो उसका क्या impact होता है उस पर क्या deviation होता है कितना reflection होता है और और ठीक है ना चलो कराएंगे हम लोग light को incident एक light आ रही है इस point में incident किया जहाँ जहाँ पर incident करेगी like वहाँ वहाँ पर हम लोग normal बनाते में चलेंगे दिवी पहने तो यहाँ भी light incident की तो यहाँ पर क्या करो normal बना दो normal मत्तब यह जो surface है उससे 90 degree यह surface है ना यह मैंने बनाया क्या normal ठीक है दिखाई दे रहा है आँ से दिखाई दे रहा है अब यह light क्या होगी बताओ यह normal से away जाएगी कि two hours जाएगी सुन लो यह समझ लो यह हमारा क्या है air है और यह glass prism है ठीक है तो definitely rarer से denser वे जाएगी तो light थोड़ी सी तो bend होगी यह two hours normal जानी ही जानी है थोड़ी से मतलब है depend on इसका क्या reflective index है इस glass का जाधा reflective index होगा तो जाधा bend करेगी तो यह light को मैंने reflect करा दिया ओके फिर क्या होगा जैसे कि मैंने कहा जहा जहा पर light टकराएगी वहाँ पर फॉरण से देख लो है ना ये ठीक है ना इस surface से मैंने 90 degree करा दिया अब बताओ जब यह light बहार air में आ रही है तो away from normal होगी कि two hours to normal होगी away क्यूंकि rarer से denser जाने में light भाई देखो सोचो अब आप यहाँ कंसे कैसे बनाए by default तो ऐसे है न by default देखो ऐसे है लेकर हमें करना क्या है rarer से denser जा रहे है बच्चें आपे confused होते है कैसे बनाए ऐसे ऐसे देखो by default ऐसे light है ऐसे जानी थी लेकिए अब ऐसे नहीं जाएगी क्यों नहीं ऐसे जाएगी क्योंकि rarer से denser में आ रही है अब ये तो by default वाली position हो गई अब हम कहरे है कि अगर denser से rarer में आ रही है light तो away from normal होते है अवे मतलब ऐसे दो करोगे ऐसे दो करोगे अवे मतलब ऐसे दो ली नहीं आ होगा ये by default वाला है अवे मतलब ऐसे ही तो करोगे हासर ऐसे ही करेंगे हम लोग ठीक है ये लोग ये light बाहर चले गए ठीक है अब सवाल ये है सवाल ये है कि अगर ये prism ना होता लाइट तो ठीक अच्छी खासी deviate हुई अगर ये prism ना होता सुचो दरा तुचो अगर ये prism ना होता तो light ऐसे जा रही होती है अपने मस्ती में लेकिन इस prism की वज़ा से light ऐसे ना जाकर ऐसे आ गई कितना जबरदस तरीके से इसका deviation हुआ है कितना जबरदस जबरदस deviation हुआ है कहा light ऐसे जा रही थी और ऐसे आना पड़ गया उसे बीच में एक बस तुमने कलाकारी कर दी थी क्या कलाकारी कर दी थी तुमने प्रिस्म रख दिया थे glass का ठीक है तो ठीक है देखेंगे अब तुम उस पर experiment कर रहो कि यार चलो हमने ये particular refractive index का glass रखा तो देखते हैं कि light कितनी bend हुई है तो कितनी bend हुई है इसका process देखो हम कैसे करेंगे pencil है क्या देखो अगर ये prism ना होता अगर ये prism ना होता तो light ऐसे आ रही थी जाती है ऐसे ही तो क्या angle I, R ये सब कर ने क्या चलो कर सकते हैं यहाँ पर I angle है यहाँ पर R angle है यहाँ पर Imergent angle पॉल देखा चलो I2 भी पूल सकते हैं अंदर I1 ऐसे कह सकते हैं I2 या I और E भी कह सकते हैं जैसे आपको comfort लगे तो मैंने I1 देखे तो यहाँ पर I2 पीच पीच में R1, R2 देखे हैं यह R1 है तो यह वाला अंदर अंदर हैं ठीक है चलो हमने क्या किया यह प्रिज्म ना होता तो लाइट हमारी ऐसे जा रही होती हाँ सर ऐसे जा रही होती हाँ सर ऐसे जा रही होती लाइट लेकिन प्रिज्म होने के विज़ लाइट ऐसे चली गई इतनी बेंड हो गई देखो अब इसका पीछ एस्टन करो यह है कहानी लाइट ऐसे जा रही थी लेकिन प्रिज्म होने की वज़े से लाइट इतनी बैंड होगी देखो इतनी बैंड होगी है न यही तो मिला सिधान इस लाइट की सिधान देखो कितनी बैंड होगी इतनी बैंड होगी यह वाला इंदल कभी के बच्चे गलती करें यह नहीं ऐसे नहीं करना है यह वाला नहीं नहीं यहाँ लाइट ऐसे जा रही थी और इतनी मोल गए देखो ऐसे जा रही थी इतनी मोल गए इसे बोलते angle of deviation इसे जा बोलते angle of deviation ठीक है तो angle of deviation का हम एक formula दिया गये है इसा आप measure करके बता सकते हो लेकिन mathematics या physics में जो इसका calculation या formula वो क्या है बताते हो angle of deviation is equal to i1 plus i2 minus r1 plus r2 याद रहेगा याद रहेगा या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो angle of deviation is equal to i1 plus i2 minus a so minus a क्यों की क्यों की जो a होता है what is a sir a is angle of prism यह वाला वो भी कौन वाला देख लो अगर यहाँ पर light इस तरह जा रही न तो यहाँ यह वाला उपर वाला है वेश तरह पर ठीक आगे 12 में काफी हो tip में है इसको proving भी आपको कि formula कैसे माना लेकिन 10 में यह नहीं है आपको तो इसने मैं नहीं बता रहा हूँ ठीक है लेकिन 12 में यह formula कैसे आया उसका proving भी आपको लेकिन 10 में नहीं है तो यह A है वो यह angle है अब वो होता है R1, R2 के बराबर यह proving कर सकते हो लेकिन अभी आपको है नहीं इसने मैं नहीं बता हूँ तो इसके जगह हम A डाल केंगे ठीक है अब इसी formula को आगे पिछे कर सकते हो जैसे कि हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं I1 plus I2 is equal to minus A इधरा क्या हो जाएगा प्लस A तो यह deviation नहीं प्लस A अब कोई भी question इस तरह आ सकता है कोभी तीन तो में इसे चार variable का यहाँ पर question है कितने variable का? चार, deviation I1, I2 और A इस चार में कोभी तीन information देदेगा चोथी information पूछेगा हो सकता है तुमाँ deviation देदे I1 देदे, I2 देदे A पूछ ले क्या पूछ ले? तो A विज़र लिख लिख लेगा deviation देदेगा लाके minus करा देगे है ना? कुछ भी मतलब पूछा जा सकता है उस चार deviation नहीं पूछ ले A देदे angle of prism देदे यह मतलब angle of prism ठीक है? A देदेगा और I1, I2 देदेगा I1, I2 नहीं दिया हुआ है तो चौड तरीके दे R1 दिया हुआ है I1 दे दिया है I2 नहीं माल भी तो वो निकाल सकते है क्योंकि हमारे पास sin I by sin R भी formula है वो भी formula है अगर कोई angle miss भी हो रहा है तो हम लोग निकाल सकते है information निकाल सकते है तो यह concept था इसका प्रेस मकाब तो यह अगला सवाल आपके mind में आना चलिए कि यह जो deviate हुआ है इतना बड़ा जो tunnel लिया है इससे क्या factor हो सकते है कौन लोग जिम्मेदार हो सकते है कौन लोग जिम्मेदार हो सकते है कि यह जो deviation angle of deviation वो कम है जादा है कम मेंदोर है जादा मेंदोर है इसके कौन लोग जिम्मेदार है तो यह तो आप तो पता ही हुआ है और यह किस पर डिपेंड करता है एक्ष्वल में उसके मैटरियल के उपर ग्लास कितना हाड है यह जितना जादा रिफ्रेक्टोंटेस है उसका उतना जादा डिवेशन होगा दूसरा एंगल ओफ इंटिरेंट पर दूसरा किस मतलब जितना जादा बेंड हो रही है उसी साथ के उसका डिवेशन होगा इंगल ओफ आई तीसरा हम क्या कह सकते हैं अंगल अगर ऑपरेसम हाँ अंगल ऑपरेसम भी मैटर कर रहा है देख नों ना मैटर करी रहे ना इस फुर्छ डिवेशन में एक तो काम आई रहा है अगर अगर जाधा होता तो Angle of Division क्या होता बोलो कम हो जाएगा कि-A है न क्या है यह है ? जाधा और व migrant धुए जाया ब़ई मायनस हो जाएगा बहुत बड़ी वैल्यू है तो आंसर कम नहीं हो जायेगा अच्छोटा यह बह्त बहुत छोटा सा यह ब कर हदा तो division बहुत जादा फर्क नहीं आएगा लेकिन एक बड़ी value माइनस करा दो इस पूरे i1, i2 से यानि ए बड़ा होगा तो division छोटा होगा angle of division angle of incident हो गया angle of prism, इसका मत्स्था भी angle of prism, impact डाल रहा है है ना angle of prism, factor है, जिम्मेदार है फिर बात दे color of wavelength भी होता है क्योंकि अलग-अलग light की speed अलग-अलग होती है, wavelength के पर भी depend करता है हो color हो गया या फिर wavelength होती है, color लेलो color मत्स्था wavelength, अलग-अलग light का color में अलग-अलग wavelength होती है ठीक है ना ये तो अभी आगे पता जल जाएगा ठीक है scattering of light है, जो अब हम लोग क्या कर सकते है अच्छा हाँ, एक और चीज़ देख लो तो एक आपको graph दिया हुआ है angle of incident and angle of deviation का ये graph याद करने ना, इसके graph क्या होता है पहले decrease होता है पहले क्या होता है, लिक्रीज होता है फिर बाद में increase होता है, angle of deviation ठीक है, ठीक है इंसिदेंस के साथ angle of incident बलाते जाओ angle of incident बलाते जाओ तो पहले deviation काम होगा लेकिन बाद में बढ़ता गया है, ठीक है तो ये graph वैसे ये graph नहीं आता है लेकिन फिर भी आपको आपको में बता दिया है ठीक है, यह आपने कुछ निकाल सकते हो आप इसे, क्या ये भी निकाल सकते हो इसका तो अलगलग कुछ एक्जापल दिये है हमें इसे फिर भी हम लोग क्या करेंगे कुछ क्वेशन करेंगे इसे ये इस टाइप पी एक्जाम में आता है complete the diagram आता है complete the diagram अब इसका diagram कैसे complete करो क्या आता है ये वाला दिया हुआ था ऐसे दिया हुआ था ये दर है ये लाइन एक्जली बच्चों तो बना दिए चलो ठीक है, मैं यह यहां पर करके दिखा रहा हूँ तुम्हें क्या देती है जाएगा जैसे एक एंगल देती है और कोई भी एक लाइट हो सकते यहां ते इंसिनन्ट देते या फिर इमर्जन बारी देते है हो सकता है यह लाइट देते ऐसे आइरो दिखाने जरूर एडिक है, बोलेगा complete देडाइक रहा हूँ तो आँ यहा पीछे आओ, कैसे हाँ नौर्मल बनां बनाके पीछे आओ यह नौर्मल सही है न? देखuję पीछे आओ अब इड़र ऑसे जगा हो यह दो हुती हाँ इसका बना दू नौर्मल, पिर हवा है अवे रहे गा तोना इस तरह कर सकते हैं ठीक है तो यह फॉर्मुला मैं कि दुबारा बता दू एंगल अगल अग्ल अग्ला प्लस आइटू आइटू जब लाइट पहले इंसिडेंट करेंगी आइटू जो लाइट पूरी तरह आगे इमर्जेंट वाला एंगल माइनस कर देंगे आरवन रटू से आर नाटकू है यह तरह अगर नहीं दिया जाये में अर्ट्य शक्ते एगशेश के मराबर हें लिए और तो लिए अगरा इंगल अग्र नहीं दिया इट आए आल टू नहीं दिया हूँ अब क्या करें सब्सक्राइब नहीं है जबश्य biology नहीं है तो अब ने यहां पर खुछ थे क्या लगाएं क्या निकाल ले से अबने क्या फॉर्म लगाई रवन प्लस आरटू अब यहांपर देखें यार आईटू में 60 ले रहा हूँ और यह ले रहा हूँ मैं आईटू 75 और रवन में ले रहा हूँ 30 ले यह दिया हूँ आप यहां पर फॉर्मुला खंगाल और यार आईवन दिया है दिया हुआ है खुश हो गए I2 दिया है हमादी खुश होगए d Now रख उंद दिया हुआ तो यहांना पे कुश हो होगए लेकन R2 जो रठू memb try कैसे निखाले हूए डिया लास Pak क्यों नहीं ध्यान कि दिया हुआ significance और चणा02 क्या एंगल थे एंगर तो अक्या है तो और सुन होाय कितना 1.5 साइंड थीकुल 3 बाइट 2 पाइट फैननाकि तो थे मुँना तो घ्र्रोट 3 बाइट 2 банि इसे गरी में तो आइंगार इदर लाना वेल्यू आ जाएगी उसे वैल्यू को एंगल में कर लेगा जिए 60 डिटी रूट 3 वाइटू है तो अब यहां पर जो वैल्यू आएगी नुम्रिकल में आएगी मतलब रेडियन में आएगी एंगल तो उसको एंगल में वापस convert कर लेगा जाने इत और टहल रहे हैं और कोई है न बता तो दिया पुरी कहानी यह आइंगे दो रही है तो कहानी हो रही है अगर इदर बाला नहीं दिया हुआ है इदर बाला दिया तो इदर के लिए यहां पर जो लाइट होगी उसे इस नाहिए अलग हो जाएगे यहां पर इधर आई मान रहे इधर के लिए आपने यह वाले दे को माना जाएगे लाए दर एक्ट नीकालने तो वह समझ में आ जाये में तुम्हें एक दो तीन ठीक है और यह पूछा बोला गया है कि डियाग्राम कंप्लीट करो और जहां जहां पर जरुवत है तुम्हें एंगल देनी कि इनी डियाग्राम तुम मनाओ वहाँ वहाँ एंगल देते यहां तो अच्छी बाद है फिर इन्फर्मेशन अमारे बद काफी मिलती जाए ठीक है करेंगे एक एक में पहले कॉपी कर लूँ इसके बाद मैं आपको कप्टीट करके दिखाऊंगा तो तुम्हें यह डियाग्राम दिया हुआ है तो वह बोला इसे कंप्लीट करो जहां जहां पर जरूरी है जहां जहां पर जरूरी है वहाँ पर एंगल भी देती है चलो तेजिस करेंगे हम लो यह तुम्हें प्रिज में दिख रहा है को ट्रैंगल बेस पर ग्लास है तो को अगर यह 60 डिग्री नाइंटी है तो यहां पर कितना डिग्री होगा बोलो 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 जल्दी क्या कर दिया जी क्या कर दिया 50 और 90 कितना हुआ 150 तो बचा क्या 30 तो बचेगा फूटल एक्सवासी होता है ठीक है अच्छा चलो लाइट को आगी हम लोग फटा-फट यह करवाएंगे अब देखो मैं रेट में जूस कर रहा हूँ आगे के रहे के लिए जिससे की इन कंप क्या आते त्व पता चलना चाहिए कोंसा पहले जता था तो लाइट कभीवें के इंसिडेंट यह लेकितना है बूल चमया किनए खरा Kurka मुद गलती है नहीं आप तर्फेस से नहीं से पांठा थीड़ेशूर। नहीं ध्यान कि silent No formal से लिए जां नॉर्मल कैसे में 90 डिग्री बनता है इसलेगा हो जाए का अरे भाई आंगल वे तो नॉर्मल भी तो इसलेगी लाइट light में 90 पे और हमें normal में 90 बनाना होता है तो एक दूसरे मिला कि 0 degree हुआ ना यह देखो ना 0 degree हुआ 90 था ऐसे हुआ यह normal है यह light है ऐसे एक दूसरे बहुआ 0 degree हुआ कि नहीं हुआ सच में है दिल के तुकले करते है ठीक है अब एक और concept एक और concept क्या है कि light कभी भी यह नहीं कि incidence of angle 0 degree है या फिर या फिर या फिर देखो angle I 0 degree और light and surface का angle light या ray and surface जहां पे टकरार ही light इनके 20 का angle क्या है 90 degree है इसे भी कह सकते हूँ लेकिन incidence की बात करूँ जी 0 degree है ठीक है तो light और यह surface 90 degree है तो light कैसे चली जाएगी सीधी चली जाएगी no deviation no reflection यह सारे फूरी बातें पहले lecture में भी हो चुकी है पहले दो पार्ट में पहले दो पार्ट में भी हो चुकी है ठीक है ना तो अब आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहो तो बात अलागी तो light कैसे सीधी जाएगी light को सीधी निकालो light सीधी मैं black से निकाल रहा हूँ यह light चली गई आगे यहाँ पर टकराई हम यहाँ पर टकराई जहाँ पर टकराती है वहाँ पर normal बनाते वे चलेंगे हम यहाँ पर normal बना देंगे normal कभी भी surface से बनता है 90 ठीक है अब देखो दरा लाइट को ऐसे जाना था लेकिन आड़ ऐसे ना जाकर लाइट को ऐसे जाना था ना ऐसे ना जाकर लाइट तो लाइट ऐसे हो जाए या तो लाइट ऐसे हो जाए क्यों सर जरूरी है क्या हाँ जरूरी है क्योंकि मीडियम चेंज हो रहा है क्योंकि मी सर्फेस कैसा है एंगल कैसा बन रहा है ऐसे होना चाहिए ना तब तो सीधा मानते हैं तो लाइट डिफिनेट्टी या तो इधर मेंड होगी या तो मतलब ट्वार्थ नॉर्मल अवे सब्सक्राइब क्या होगा बताओ अवे और ट्वार्ड्स अवे होगा हवा में जा रही है अवे होगा तो ऐसे सब्सक्राइब करना बाद में अवे और नॉर्मल तभी उसके बाद ही आईडिया होगा अवे हैंगी ट्वार्ड्स अब यहां से यहां ऐसे रख लूंग लिए यह जगड़ से बहुत इतना जादा करना छेद है समझ में कामा ठीक है फिर भी थोला अगल बना देना है अच्छे देखो यहां पर एंगल कितना आ जाएगा चलो रेट से बना कितना एंगल होगा यहां पर एंगल कितना हो जो बोलेंगे यहां पर एंगल 60 डिगरी होगा क्यों 60 डिगरी होगा अरे भाई यह ट्रेंगल को टार्गेट करो यह 90 है कि नहीं है य तो यहां पर आर्टू कितना है देख लो कितना है अरे भाई पूरा नार्मल से ग्रीन लाइन देखो ग्रीन लाइन दिखरी सर्फेस और यह यह दोना एंगल मिलके कितने है नार्मल इस वाले पूरे एंगल में दो इंगल बटे हो अगर कितना हुआ 30 हुआ कि नहीं हुआ कि मने बनाया संध्र राजान की इस पूरे वाले सیक्ष्ण इस वाले ट्राइंगल की वज़ा से अगर एक सिष्टी है इस पूरे 90 में अगर एक पार सिष्टी है तो दूसरा कितना होगा 30 तो होगा तभी ते मिलके 90 हुआ आसरने हैं हाँ सही चलो अई टू देखो कितना है आई टू बने कहाँ यहां पे पने गाई टू ऐगी नहीं हैंder मोगें यहां प्ल के नहीं हा रहे है पल के नहीं आरे हो, हमेशा एंगल light और normal से बनता है, हमेशा एंगल किसे बनता है, एक ray और एक normal, अगर यहां कहां से बना हारे दिवाई, यह तो surface है, क्या lecture देखें आपको, कुछ नहीं देखें, तो आप चाहा आई टू देखेंगे, चलो दिमाग लगाएंगे, दिमाग ल देखो, तो तुम्हें अगर यहां पर आप आई टू पूछा गया, अगर आई टू निकाल दा, तो अब यहां पर आपको prism का refractive index दिया होगा, तो इसमें क्या दिया होगा, समझो दिया 1.5, समझो, अब यहां से निकाल सकते हो, कैसे, refractive index is equal to sign i by sign r, अब यहां पर दियान लखना, जब यह light बहार आ रही है, तो यह जो i2 है, वो sign r का का काम कर, यह चीज़ ध्यान लखना, यह चीज़, ध्यान लखना क्या, light इधर बहार आ रहे हैं यह r होगा, यह वाला i होगा, यह 30 degree निकाला है, यह क्या होगा है, i होगा, अब के बारा इससे होगा है, तो mu होगा 1.5, sin i 30 degree है, अब ऐसे समझना है, इधर वाला light इधर से i न, incident इधर, यह reflect होगा, और sin r तुमें नहीं पता है, तो sin r उपर होगा, sin i होगा, 1 by 2, sin 30 के value, 1 by 2 होगा, और यह होगा 1.5, तो sin r हो जाएगा, 1.5, 0.5, यह 1.5, हाफ मतला 0.2, तो यह होगा 1 by 3, कितना होगा, 1 by 3, तो अब 1 by 3 का, यह value लाएगी, यह 0.33 होगा, क्या होगी, 0.33, ठीक है, तो अब यह आपको इस point पर अगर आईसे कोई point आगा है, तो तो तुमें 0.33 के angular value दी होगा, एक्जामपल के तोर पे 1 by 2 की value क्या है, 730 होती है, 1 by 2 है, उसी तरह 0.33 की value भी फिर कुछ आपको given होगा, ठीक है, तो खैर इसमें सिर्फ complete diagram और इतना पूराद, जहाँ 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 पर angle की दर्मत, वहाँ बना दे, बुक में तो खैर इतना नहीं बनाया गया, लेकि फि complete करने, एक मैं और करा रिता हूँ, ठीक है, अगला diagram यह है, और हमें बोला जाए कि diagram को complete करने है, ठीक है, यह light की ray है, एरो बना को बना राइट के ray है, नॉर्मल है समझता है, 90 डिगरी से है, तो यह कहँआ पर reflect करेंगी, बोलो, अवे या नॉर्मल, कहाँ पर reflect करेंगी, यह light कहाँ पर deviate करेंगी, तो हमने क्या कहाँ था है, जब जब light incident हो, पहले आप नॉर्मल बनाओगे, उसके बाद ही तो पता चलेगा, तो आर्स नॉर्मल अवे फ्रॉम नॉर्मल, जब तुम नॉर्मल ही नहीं बनाओगे, कैसे अवे नॉर्मल बनाओगे, तो हमने नॉर्मल बना बनाओगे, नॉर्मल डिग्री में बनाओगे, तो ये 90 दिया है, इस ज लिए उपर ओवरलैपिंग हो रही है तो, और ये, और ये बनाओगे, ये नॉर्मल है, अब ये लाइट सीधे ज़ी जाएगा, अंगल आई 0 हो ग सर्फेस से इंसिडेंट की लाइट 90 डिग्री या फिर नॉर्मल से अंगल ऑफ इंसिडेंट 0 तो क्या हो जाएगा सीधी लाइट चलिए है यह अभी भी सीख है अब मैं रेट से आगे करिए बना रहा हूँ तो मैंने कॉंटिनू किया लाइट सीधी चली गई यहां पर टकरा साथी वहां पर नॉर्मल बनाते हैं जैसे कि पता है हम लोग को हमने बनाये नॉर्मल बना दिया है अब नॉर्मल से दिखना होता है कि लाइट टुवार्स है कि अवे है अब बताओ आगे लेट टुवार्स नॉर्मल रहेगी कि अवे फरम नॉर्मल बोलो ऐसे करेंगे कि आएसे करेंगे. अवे अरे भाई डेंसर से रेरर में जा रहे हो आवे करो ऐसे जाएगी तोड़ाओर क्लोस करने सम्झाने के लिए लाइड ऐसे चली आएगे आएगी निए बोला कि जहां जहां पर तुम एंगल दे सकते हैं तो एंगल दे तो थे देंगे देखो यह 90 है तो यह भी कितना होगा 90 होगा अरे देखो ना यह स्ट्रेट लाइट पर एक साइड 90 दूसरे नाइंटी होगा 180 होते हैं टोटल एक कितना होगा 720 होगा है यहाँ पर यहां पर 90 होगा यहां 30 यहांं पर 50 होगा पर क्या मा अगर एंगल को टार्डेट करो यह तीस है यह से नाइंटी है तो यह किटना होगा 60 होगा यह पूरा 90 है यह पूरा अगर 90 है जिसमीद 60 उधर हटा दिया त्यक्तना बचा 30 बचा यह पूरा 90 है जोर्वल से अगर उधर वाला पारट 60 है इस्टी 32 हो बचाद है तो यह कफी हम तक कि हम दे इतने एंगल दिखा दिए एक्जाम में इतना ही पूछा गया है और जादा नहीं पूछा गया है तो यह आपका डियाग्राम कंप्रीट करो जहां पर जरूवत है एंगल बतानी कि बता दो तो मैंने यहां बें 30 एंगल बता दिया और यह भी याद रखना कि A is equal to क्या होता है R1 प्लस R2 होता है R1 जीरो है और 8 में 30 दिया हुआ है ऐसे बता सकते हुआ हो यह लुकर लगात 8 में 30 दिया हुआ है एक फॉर्मुला R1 प्लस R2 होता है यह मालू मैं मेरा एक निचे एक रिका है equal to R1 तो 0 degree सीधी लाइन जा रही है R2 30 हमने ऐसे निकाला है अब हो गया 0 प्लस R2 ला R2 30 हम लोगों हम लोगों ने फॉर्मुले से भी निकाल लिया यह चीजें है कर सकते हैं हम लोग तो प्रेस्बी का जो टॉपिक था वो पिरा हुआ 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 से ओके इसके बाद जो नेच्ट टॉपिक है वह हम लोग देखेंगे इसी रिफ्रेक्श पता नहीं है जाए यहां पाए यहां पाए एक बहुत इंपॉर्टन चीज़ देख लो अब यहां पर बीच में आपने ग्लास का प्रेस्ट अब आपकोई चीज यहां से देख कोई आप्जेक्ट तुमने यहां पर रखा हुआ है तुम यह बाजु तो वो तुमें यहां यहां पर नहीं दिखाई देगा वो तुमें यहां पर दिखाई देगा हां यहां पर दिखाई देगा क्यूं क्यूं देखो हमें पता है कोई चीज़ देखने के लिए कोई चीज़ हमें चीज़ दिखती है वो कब दिखती है पता है जो हमारे आख हमें लाड़ जाती है च इस पर light पढ़ रही है और यह light के रहे हमारी आखों में आ रही है यह light जब कि non luminous object है लेकिन light टकराई इस पर luminous object से हम देखे हैं यह light, sun light है जो भी यह light यह light टकराई हमें पता है तिखरे में जरुदा reflection होगा इस पूस आपजेक्ट में reflection होगा लेकिन हमारे हाकों में लाइट रहे जाए हाँ है हमारे आखों में हाँ भी रिखानी है यह अब्जेक्ट है यह रेय निकली हम यह इंकली यह टकरई सोरी यह Fर्शक हो गई है थीख है अब यह हमारी हमारी आउक्व में गई यह हमारी आउक्व देखो भाई देखो यह यह गई फिर अवे फ्र नॉर्मा लोगे इधर लाइट आई ऐसे और आइसे हमने कर दिया ठीक है चलो सवाल जी कि हमारा अप्जेक वह यहां क्यों देख रहा है इमेज यहां क्यों देख रहा है हमारी आके तो सीधा देख लेंगे तो यह रे ऐसे गई और हमारी आके ऐसे देख रहे है यही रे को पीछे इस्टेंड करेंगे यही दोरों के पीछे इस्टेंड कर तो यहां पर मी यहां पर इमेज दिखाई देगी इस आपकेट की में चहां दिखाई देगी मैं निद्धी बाल्टी में को को एंट तो लह उपर दिखाई देता है कि यह फिर गलास से देखो को भी रख पानी पिए या पेंसिल डालो गलास पानी भर रहो गलास में पेंसल दालो बेशिल बाहर से शीजे आएका रहां ठेट से दक लिए एक तो यहीं कॉंसेट्ट है इस अब्जेक्ते ही तक्रा कराते हैं, याद रपने